हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Chemistry Ncert में Chapter-5 चल रहा बच्चों, जिसमें आज हम बात करेंगे कार्बधात्विक यौगिक के बारे में, कार्बधात्विक यौगिक का अनुप्रयोग। यहां से क्वेश्चन मुख्य रूप से पूछा जाता है बच्चों, जायसे लवण और फेरोसीन पर टिप्पणी। तो आप लोगों को मुख्य रूप से जायसे लवण और फेरोसीन तैयार कर लेना है। और ये ऐसा टॉपिक है बच्चों जिसमें ज्यादा समझने वाली योग्य बातें है नहीं। आप लोग एक से दो बार यदि पढ़ लेंगे तो चीजें क्लियर हो जाएगी और याद भी हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों, कार्बधात्विक यौगिक। देखिए, कार्बधात्विक यौगिक एक ऐसा यौगिक जिसमें कार्बन सीधे धातु परमाणु के साथ उपसहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ा रहता है, वो आपका कार्बधात्विक यौगिक कहलाएगा। कितना सिंपल है कि एक ऐसा यौगिक जिसमें कार्बन सीधा धातु परमाणु के साथ, कार्बन परमाणु सीधा धातु परमाणु के साथ सहसंयोजी बंध से या उपसहसंयोजी बंध से जुड़ा होगा, वो आपका कार्बधात्विक यौगिक कहलाता है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि वह यौगिक जिनमें कार्बन समूह के कार्बन परमाणु धातु परमाणु से आबंधित हो, आबंधित हो कैसे, या तो सहसंयोजी बंध से या तो उपसहसंयोजी बंध से जुड़े होते हैं, वो आपकी कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। सहसंयोजी बंध का मतलब ये होता है बच्चों कि एक इलेक्ट्रॉन का साझा हम करें और एक इलेक्ट्रॉन का साझा आप करो तो आपका सहसंयोजी बंध कहलाता है। लेकिन उपसहसंयोजी बंध में आप लोग देखते हो कि धातु परमाणु के साथ लिगेंड जोड़ा का इलेक्ट्रॉन देते हैं, बिल्कुल दोनों इलेक्ट्रॉन देते हैं और बंध बना लेते हैं। तो जब उपसहसंयोजी बंध का मतलब ये होता है कि कार्बन को स्वतः कोई परमाणु आकर के, धातु परमाणु आकर बोले भाई हम दोनों इलेक्ट्रॉन आपको दे रहे हैं, कोई बात नहीं है, बंध बनाओ, हम दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, तब इस स्थिति में आपका उपसहसंयोजी बंध बनता है। यहाँ पे सहसंयोजी बंध की बात की जा रही है तो एक एक परमाणु, मतलब परमाणु जो है एक एक इलेक्ट्रॉन देंगे, और उपसहसंयोजी बंध में क्या होगा कि कोई धातु परमाणु आया और बोला भैया ले जोड़े का इलेक्ट्रॉन और बंध बनाओ। अभी आप लोगों ने उपसहसंयोजी यौगिक में पूरा देखा ही देखा है। ऐसे ही कार्बधात्विक यौगिक हो जाता है बच्चों। इसके वर्गीकरण के बारे में बात करें तो आयनिक यौगिक में या सिग्मा संकुल के रूप में और आपका पाई संकुल के रूप में यौगिक पाया जाता है, धातु कार्बोनिल के रूप में पाया जाता है। अब किसी बुक में तीन ही टाइप रहते हैं, एक सिग्मा संकुल, एक पाई संकुल यानी पाई आबंधित यौगिक, और तीसरा धातु कार्बोनिल होता है। तो ये कई टाइप्स होते हैं। आयनिक यौगिक के रूप में भी ये कार्बधात्विक यौगिक पाए जाते हैं। अब देखिए आयनिक यौगिक के बारे में ज्यादा हम बच्चों इसमें समय लेंगे नहीं, क्योंकि एक ऐसा पॉइंट है जिससे आप लोगों को थोड़ा सा याद करने वाला पॉइंट है। अत्यंत धन विद्युतीय धातु एवं कार्बन के मध्य जो बंध बनेगा उसकी प्रकृति आयनिक होगी, क्योंकि इनके बीच ऋण, ऋण विद्युतता या विद्युत ऋणात्मकता में काफी अंतर होता है। अतः क्षार धातुएं आयनिक कार्बधात्विक यौगिक बनाते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे ये निष्कर्ष निकला कि कुछ ऐसे धातु परमाणु है जिनकी और कार्बन और धन विद्युतीय तत्वों के बीच यानी धातु परमाणु के बीच विद्युत ऋणात्मकता का अंतर बहुत अधिक है, है ना। धन विद्युतीय अत्यधिक धन विद्युतीय है और कार्बन मान लीजिए अत्यधिक ऋण विद्युतीय है। इस स्थिति में क्या होता है कि भाई साहब इनके बीच आयनिक बंध का निर्माण हो जाता है और ये आपके आयनिक कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। जैसे यहां पर आप लोगों ने देखा सी टू एच फाइव, अब बच्चों सी टू एच फाइव है, ये आपका है एथिल और इसके साथ सोडियम जुड़ जाता है, तो इनके बीच ऋण विद्युतता का बहुत ज्यादा अंतर होता है, जिस कारण से ये आपके मुख्य रूप से आयनिक यौगिक प्रकार के यौगिक बनाते हैं। अब आगे चलते हैं बच्चों, सिग्मा आबंधित यौगिक। सिग्मा आबंधित मतलब आप सबको पता है कि एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करेंगे और सहसंयोजी बंध बनेगा, वो आपका सिग्मा आबंधित यौगिक कहलाएगा। इन यौगिकों में कार्बन समूह धातु परमाणु से दो इलेक्ट्रॉन सहसंयोजी बंध द्वारा आबंधित रहते हैं। बिल्कुल सिंपल है, धातु परमाणु होगा, उसका दो इलेक्ट्रॉन होगा और बच्चों सहसंयोजी बंध से जुड़ जाएगा। जैसे यहां पर आप देखिए कि जिंक का दो इलेक्ट्रॉन इधर एथिल इधर एथिल, दो एथिल के साथ जुड़ गया तो आपका बच्चों ये कहलाया सिग्मा आबंधित कार्बधात्विक यौगिक। यहां पर देखिए बच्चों मैग्नीशियम जो है एक साइड हैलोजन परमाणु और एक साइड आपका कोई भी एल्किल ग्रुप हो जाएगा तो एल्किल ग्रुप से जुड़ जाता है। तो यहां पर जो आपका धातु परमाणु है दो इलेक्ट्रॉनों के साझे के साथ सहसंयोजी बंध का निर्माण किया है, इधर हैलोजन परमाणु के साथ। ये ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है बच्चों। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जैसे आर के जगह आप कोई भी ग्रुप जोड़ सकते हो, जैसे सी एच थ्री जोड़ दिए, मैग्नीशियम है ये इधर क्लोरीन जोड़ दिए, तो ये आपका मैग्नीशियम है, एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा किया है मेथिल और क्लोरीन के साथ, तो ये आपके सिग्मा आबंधित यौगिक कहला जाते हैं। इनमें ज्यादा कुछ है ही नहीं है, ज्यादा आपको परेशान नहीं होना बच्चों, ठीक है। पाई आबंधित यौगिक में इस प्रकार के यौगिक सामान्यतः संक्रमण धातुओं द्वारा कार्बनिक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के साथ बनाए जाते हैं, जैसे जाइसे लवण। इसे आप लोगों को तैयार करना बच्चों, बिल्कुल यही सबसे महत्वपूर्ण आज का टॉपिक था, इसीलिए इस टॉपिक को मैं लेकर आया। नहीं तो अब ये टॉपिक हमारा ये चैप्टर लगभग लगभग जो एग्जाम में आने वाले प्रश्न है वो मैंने पूरा करा ही दिया है, तो ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं ना। चलिए जाइसे लवण में आपको क्या लिखना है, टिप्पणी है कि इस यौगिक की खोज डेनमार्क के रसायनक जाइसे ने सन 1830 में की थी। यह संक्रमण धातुएं के प्रथम प्राप्त यौगिक में से एक है। इसमें एथिलीन अणु का तल तथा कार्बन कार्बन अक्ष केंद्रीय परमाणु प्रत्यास्थित बंध दिशा में लंबवत होता है। मतलब बच्चों यहां पर आप देखिएगा, ये जो कार्बन कार्बन के बीच दो अच्छी बंध है बच्चों, यहां पर कार्बन और कार्बन, इसलिए हम बोलेंगे एक प्रकार से दो कार्बन होता है बच्चों। यहां पर आपको बता देंगे, थोड़ा यौगिक का नाम हम भी बता देते हैं, सी टू एच फोर, मतलब ये आपका हो जाएगा मेथ एथ, एथीन हो जाएगा बच्चों, ये क्या हो जाएगा, एथीन हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर प्लेटिनम जो है वो केंद्रीय धातु परमाणु है। इसको ये क्लोरीन भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये क्लोरीन भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये क्लोरीन भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है और ये कार्बन भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है। तो ये आपका एक प्रकार से बच्चों बनाता है जाइसे लवण। ये डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा, ये फार्मूला है, इसके अंतर्गत इसको आपको बनाना है, इतना लिखना है। अब आप कहोगे सर इसे समझाओ, इसे कैसे समझाएं भाई? इसमें एकदम सिंपल तरीके से आपको एक दो बार पढ़ना है। ये ऐसा पॉइंट ही है भाई कि आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा यार। इसमें थोड़ा सा मैं कह दूं कि याद करने वाला चीज है, और जो याद करने वाला चीज है भाई, इसकी खोज जायसे ने 1830 में किया, सिंपल है। यह संक्रमण धातुओं के प्रथम प्राप्त यौगिक में से एक है, यानी संक्रमण धातुओं का यह पहला यौगिक ऐसा था जिसे कार्बधात्विक यौगिक के यौगिक के रूप में खोजा गया। इसमें एथिलीन अणु का तल है ना, सीसी अक्ष केंद्रीय परमाणु प्रत्याशित बंध की दिशा में लंबवत होता है, इसकी बात की जा रही है, एथिलीन अणु की बात की जा रही है, ये चीज है बच्चों, ठीक है। इसके बाद फेरोसीन, ये आपका डायग्राम है फेरोसीन का, फेरोसीन है ये आपका। यह नारंगी पीले रंग का यौगिक है। इसकी खोज सन उन्नीस सौ इक्यावन में कीली और पाउसन तथा मिलर ने एवं उनके सहयोगियों ने की थी। इसकी सैंडविच संरचना होती है जिसमें दो साइक्लोपेंटेन होते हैं, ये साइक्लोपेंटेन, ये साइक्लोपेंटेन, ठीक है। साइक्लोपेंटेन डाइनिल रिंग के बीच आयरन परमाणु होता है। साइक्लोपेंटेन मतलब पांच कार्बन, साइक्लो यानी साइकिल भी है, पांच कार्बन का है बच्चों, इसलिए पेंटेन बोला गया है। साइक्लोपेंटेन का मतलब यही होता है, ठीक है। जैसे यहां पर मैं फिर से बता देता हूं भाई, साइक्लोपेंटेन मतलब पांच कार्बन। देखिए यहां पर आप देख लो ये कितने कार्बन हो गए, एक दो तीन चार और एक ऊपर जोड़ दो तो ये पांच कार्बन हो गया। इसके साथ यहां पे बच्चों केंद्रीय धातु होगा, यहां से आयरन जुड़ा रहता है, ठीक है। ये लो भैया, ठीक है, ये हो गया आपका, ये आपका हो गया बच्चों एक प्रकार से देख लो फेरोसीन। क्या बन गया ये, फेरोसीन। बस कुछ नहीं, इतना ही है। यह नारंगी पीले रंग का यौगिक है। इसकी खोज उन्नीस सौ इक्यानवे कीली, पाउसन तथा मिलर और उसके सहयोगियों ने की थी। इसको थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा। अब इसमें कुछ नहीं है, दो लाइन का टिप्पणी है बच्चों। कभी कभार कार्बधात्विक यौगिक का अनुप्रयोग पूछा जाता है, कभी कभार, बहुत कम चांस है बच्चों जो कार्बधात्विक यौगिक का अनुप्रयोग पूछा जाए, ठीक है। पहला है संक्रमण धातुओं के विलेय कार्बधात्विक यौगिकों विलयन में होने वाली विभिन्न अभिक्रियाओं ये समांग उत्प्रेरण का कार्य करते हैं, मतलब एक उत्प्रेरक की भांति ये कार्य करते हैं।
ठीक है, कार्बधात्विक यौगिक विषमांगी उत्प्रेरक का भी कार्य कर सकते हैं, जैसे जिगलर नाटा उत्प्रेरक का उपयोग एल्कीन के बहुलीकरण में किया जाता है। इसका उपयोग विभिन्न कार्बनिक यौगिकों के संश्लेषण में भी किया जाता है। कृषि क्षेत्र में छोटे पौधों में बीमारियों को रोकने हेतु बीजों को कार्बधात्विक यौगिक जैसे एथिलीन मरकरी क्लोराइड में अभिकृत किया जाता है। यह कीटाणुनाशी के रूप में प्रयुक्त होता है। दवाइयों में बहुत से कार्बधात्विक यौगिक का उपयोग सिफिलिस के इलाज में भी किया जाता है। तो ये इनके कुछ प्रमुख है, लेकिन आप लोगों को इसे अनुप्रयोग याद करने की जरूरत नहीं है बच्चों। ठीक है, बाकी इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चन जो हैं वो जो बार-बार रिपीट होते हैं वो आगे चलकर आपको मिलते रहेंगे हमारे चैनल पे। इसका आप लोग नोट्स लेना चाहते हैं तो कंटेक्ट नंबर लिख लो, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine मेरा पर्सनल नंबर है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं और प्रॉपर रूप से तैयारी कर सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।